Hey everyone, welcome to the channel. I am Kanika और आज के वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ टीजीटी यानी यूपी टीजीटी की जितनी भी पोस्ट निकली हैं म्यूज़िक से रिलेटेड, उसके लिए आपकी एलिजिबिलिटी है या नहीं। ठीक है, आप में से बहुत लोगों के काम कमेंट्स आए थे कि इसमें क्या मांगा है या हम इससे हैं, हम दे सकते हैं या नहीं। तो आज आपके सारे कन्फ्यूज़न क्लियर हो जाएंगे। तो इनमें से जो जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आप देख सकते हो कि आप इस एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हो या नहीं। ठीक है, चलो तो यहाँ पे देखो, यहाँ दिया हुआ है प्रशिक्षित स्नातक पद हेतु शैक्षिक अर्हताएं, यानी टीजीटी के लिए है एक तो सारी नौ और दस के लिए अध्यापक के लिए। अब हम यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पहले देखो हिंदी, गणित, गृह विज्ञान, उर्दू, इस प्रकार ऐसे सब्जेक्ट यहाँ दिए हुए हैं। जब हम आते हैं सबसे नीचे तो यहाँ आपका आता है संगीत, गायन एवं वादन। तो गायन और वादन दोनों के लिए एक ही एक ही मतलब क्वालिफिकेशन है, आपकी एक ही एलिजिबिलिटी है, चाहे आप वादन से दे रहे हैं या फिर गायन से। ठीक है, तो अब देख लेते हैं कि इसमें क्या पूछा है, आपके पास क्या क्या होना चाहिए। पहली बात, माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की हाई स्कूल परीक्षा, यानी आपको हाई स्कूल पास होना ज़रूरी है। तो हमारी पहली रिक्वायरमेंट क्या है, high school. Okay, high school आपका होना ज़रूरी है। I hope आप सभी तो हाई स्कूल तो पास हैं ही, क्योंकि आप इतने बड़े एग्ज़ाम की अगर तैयारी कर रहे हैं और टीजीटी के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप हाई स्कूल से पहले तो इस चीज़ को नहीं सोचेंगे, है ना। तो हाई स्कूल तो सबका पास ही है। अब नेक्स्ट जो आती हैं चीज़ें, नेक्स्ट जो रिक्वायरमेंट्स हैं, अब देखो यहाँ लिखा क्या है, पहले लैंग्वेज समझो इसकी, कि माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की हाई स्कूल परीक्षा अथवा समकक्ष परीक्षा। तो जो हाई स्कूल के बराबर जो कुछ एग्ज़ाम्स होते हैं तो उसे हाई स्कूल का ही दर्जा दिया जाता है, तो या हाई स्कूल हो या फिर वो एग्ज़ाम हो। इसके अलावा इसके अलावा निम्नलिखित में से कोई एक परीक्षा, यानी हाई स्कूल तो होना ज़रूरी है ही आपको, इसके अलावा ये जो मैं बताऊंगी इनमें से आपको एग्ज़ाम कोई पास होना ज़रूरी है। अब इसमें से क्या क्या है, मतलब हम क्या क्या कर सकते हैं। देखो, भातखंडे संगीत विद्यापीठ लखनऊ की संगीत विशारद, तो संगीत विद्यापीठ वहाँ विशारद कराते हैं। प्रयाग संगीत समिति में प्रभाकर होता है, गंधर्व विद्यालय में विशारद होता है, माधव संगीत विद्यालय में फाइनल परीक्षा ग्वालियर की संगीत रत्न की फाइनल परीक्षा, और शंकर गंधर्व विद्यालय ग्वालियर की फाइनल परीक्षा, और इलाहाबाद विश्वविद्यालय का संगीत का सीनियर डिप्लोमा। तो गाइज़ ये देखो, मैं आपको थोड़ा जूम कम करके दिखाती हूँ।
ये जो छः की छः चीज़ें हैं, ये इनमें से एक आपके पास होना ज़रूरी है, एक ये ज़रूरी है। ओके, तो हाई स्कूल हो गया, इनमें से एक ज़रूरी हो गई। अब नीचे देखते हैं अथवा, यानी इन सब के अलावा भी अथवा है, प्रयाग संगीत समिति इलाहाबाद का बीटी डिप्लोमा। अब आपको क्लियर दिख रहा होगा, ठीक है, बीटी डिप्लोमा। फिर भातखंडे संगीत विद्यापीठ का एलटीएम डिप्लोमा, या फिर भारतीय शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश का भारतीय संगीत डिप्लोमा। ठीक है, उपयुक्त डिप्लोमा संपन्न और मान्यता प्राप्त संस्थाओं में पहले से पढ़ाने वाले और जून 1960 से पूर्व नियुक्त अध्यापक संगीत अध्यापक के पात्र समझे जाएंगे। तो हम सब तो अभी बिल्कुल यंग एज में ही हैं, तो हमें इस लाइन से कोई मतलब है नहीं, और क्योंकि हमारा तो अभी ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, कोई एम फिल है, कोई पीएचडी है, ठीक है, तो अभी हमें इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपको एक तो हाई स्कूल का ध्यान रखना है, आपको ये जितने ऊपर मैंने पॉइंट्स बताए हैं इनका, और ये दो चार जो भी बताए हैं इनका ध्यान रखना है। फिर एक चीज़ देखो यहाँ पे लिखा है नोट में, उपयुक्त अर्हता के साथ सहायक अध्यापक हेतु, सहायक अध्यापक कौन हुए, टीजीटी, ठीक है। किसी विषय में स्नातक, स्नातक क्या होता है, स्नातक क्या होता है, ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन और और प्रवक्ता के लिए यानी पीजीटी के लिए आप दे रहे हैं, अगर अगर आप पीजीटी के लिए दे रहे हैं तो स्नातकोत्तर की उपाधि यानी एमए आपका होना चाहिए। तो आ, अगर आप टीजीटी में दे रहे हैं तो आपका बीए होना चाहिए, ठीक है, और पीजीटी में दे रहे हैं तो एमए होना चाहिए। तो आप ये नहीं कर सकते कि भाई मेरे पास प्रभाकर है, मैं सकता हूँ, या मेरे पास विशारद है मैं दे सकता हूँ, नहीं, आपको ग्रेजुएट होना ज़रूरी है। ग्रेजुएट के अलावा देखो पहली पहली अब मैं आपको क्लियरली बताती हूँ, पहली क्या चीज़ हो गई, हाई स्कूल प्लस कोई आ, संगीत की कोई परीक्षा आपने उत्तीर्ण की है, ठीक है, संगीत की परीक्षा प्लस प्लस में आपको बीए या एमए। अब बीए किसके लिए है, टीजीटी के लिए, और एमए किसके लिए है, पीजीटी के लिए। तो ये तीन चीज़ें आपको होना ज़रूरी है। एक चीज़ और है यहाँ पे, बीएड, एमएड, पीएचडी एवं किसी राष्ट्रीय स्तर की खेलकूद प्रतियोगिता में राज्य स्तर की टीम के माध्यम से भाग लेने का प्रमाण पत्र। तो अगर आपके पास बीएड है, एमएड है, पीएचडी है, तो ये जो चीज़ें हैं गाइस, ये बिल्कुल भी मैंडेटरी नहीं है। अब अब मैं आपको दिखा देती हूँ कैसे मैंडेटरी नहीं है। जब आप सबसे ऊपर आते हो तो यहाँ पे लिखा है, तीन पॉइंट हैं। एक तो अर्हता का है, ठीक है, एक अर्हता का है, यानी ये आपके पास होनी चाहिए। अनिवार्य प्रशिक्षण अर्हता, यानी देखो जैसे हिंदी है, आपका ये हिंदी सब्जेक्ट है तो इसमें बीएड आपको ज़रूरी है, या अन्य समकक्ष डिग्री जैसे डीएलएड है या और भी जो ऐसे प्रशिक्षण की जो डिग्रियाँ होती हैं वो ज़रूरी है। अच्छा, ये है वरीयमान या अधिमानी। वरीयमान या अधिमानी का मतलब होता है प्रेफरेंस देने वाली। अगर आपके पास जैसे पीएचडी है तो आपको प्रेफरेंस मिल जाएगा, आप एमएड किए हुए हैं तो आपको प्रेफरेंस मिल जाएगा। तो ये चीज़ है, आप इसमें देखो ऐसे ऊपर से देख सकते हो, इसी कॉलम में ये नीचे आपको इसी कॉलम में आपको दिख रहा है ना, तो ये क्या है, ये जो है चीज़ें, ये क्या है, प्रेफरेंस के लिए हैं। अगर आप इनमें से कुछ भी आपने किया हुआ है तो आपको प्रेफरेंस मिल सकती है। तो आई होप गाइस आपको अब समझ में आया होगा कि आपको क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए एलिजिबिलिटी में। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो यहाँ से, और अब आपको समझ में आ गया होगा आप इसके लिए एलिजिबल हैं या नहीं। तो कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा। और भी कोई अगर टॉपिक आपको उस पर इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही है तो आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। I will upload video. So thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.